Hello everyone, welcome to another lecture of Human Resource Management and today our topic is interview formats. किन किन अरेंजमेंट के तहत या किस किस तरह से interview कंडक्ट किए जाते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज हम देखेंगे कि interview के फॉर्मेट कौन-कौन से होते हैं। तो सबसे पहले जो हमारे पास फॉर्मेट है वो है one on one interview, कि एक इंटरव्यूअर होगा और एक एप्लीकेंट होगा, आमने सामने बैठेंगे और interview कंडक्ट किया जाएगा। ठीक है, एक एक होगा, एक इंटरव्यूअर और एक interview, एक एप्लीकेंट और एक interview कंडक्ट करने वाला। The most common interview is the one on one format. They allow a manager or HR professionals to put the applicant at ease, relax in a non-threatening atmosphere. जो बहुत ही कॉमन फॉर्मेट है interview का, तरीकाकार है interview का, वो है वन ऑन वन फॉर्मेट कि एक इंटरव्यूअर होगा जो एप्लीकेंट का interview लेगा और एक ही एप्लीकेंट होगा, तीन चार एप्लीकेंट साथ नहीं आएंगे। ठीक है, दे अलाउ द मैनेजर, अब ये जो फॉर्मेट है ये अलाउ करता है मैनेजर को और एचआर प्रोफेशनल को, पेशा वराना लोगों को, ह्यूमन रिसोर्स के, कि वो एप्लीकेंट को रिलैक्स करें। ठीक है, एप्लीकेंट एट ईज के उनको रिलैक्स फील करवाएं in a non threatening atmosphere, जो वहाँ का माहौल है उसको नॉन थ्रेटनिंग करें कि कोई ख़तरनाक माहौल नहीं है, उसको रिलैक्स फील करवाएं। ठीक है, क्योंकि अक्सर जो interview देने आते हैं वो नर्वस होते हैं, परेशान होते हैं, तो वन ऑन वन फॉर्मेट जो है ये बड़ा फ़ायदेमंद होता है जिसमें एप्लीकेंट को ईजिली रिलैक्स फील करवाया जाता है। When a large number of applicants must be interviewed, this is also is the most efficient use of management or HR personnel. जब बहुत सारे एप्लीकेंट्स का interview लिया जा रहा हो, ठीक है, this is also the most efficient use of management और एचआर पर्सनल, तो ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद तरीक़ेकार है Management का और एचआर पर्सनल का, एम्प्लॉय का, कि वो इस फॉर्मेट को इस्तेमाल करें और interview जो है वो कंडक्ट करें। ठीक है, और जो भी सवालनामा पहले से तैयार किया हुआ है या उसी वक्त किया जा रहा है, सिचुएशन के हिसाब से उनसे जो बात पूछनी है पूछ लें, लेकिन पहले उनको रिलैक्स फील करवाएं। ठीक है, तो ये हमारे पास एक फॉर्मेट है one to one interview. Second हमारे पास है panel interview. इस interview के अंदर एप्लीकेंट तो खैर अकेला ही होता है, लेकिन एक पूरी टीम बैठी होती है इंटरव्यूअर्स की जो interview कंडक्ट कर रहे होते हैं। इसमें बाज़ औक़ात नर्वस लोग हो जाते हैं क्योंकि एक सवाल एक इंटरव्यूअर पूछता है, जवाब ख़त्म ही नहीं होता कि दूसरा इंटरव्यूअर फ़ौरन दूसरा क्वेश्चन पूछ लेता है। तो इसमें पूरा पैनल, एक टीम बैठी होती है जो आपसे interview कंडक्ट कर रही होती है। Include a team of several interviewers who meet with the candidate at the same time. इसमें एक टीम होती है जिसमें बहुत सारे सेवरल इंटरव्यूअर्स, कई तादाद के अंदर इंटरव्यूअर्स बैठे होते हैं जो कैंडिडेट से मिलते हैं एक ही टाइम के अंदर। ठीक है, अब मैं डिफरेंट इंस्टीट्यूट में जाता हूँ, पढ़ाने के लिए, तो वहाँ पे डिफरेंट तरह के इंटरव्यूज़ किए जाते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं, एच ओ डीज़ होती हैं, टीचर्स होते हैं, एडमिन के लोग होते हैं, सब बैठे होते हैं और सवालों की बौछार आ रही होती है। ठीक है, इंसान कंफ्यूज भी हो जाता है, टेंशन भी होती है, लेकिन यानी कि ये थोड़ा सा आपको स्ट्रेस देता है क्योंकि एक सवाल ख़त्म ही नहीं होता, आप उसका आंसर दे रहे होते हैं, दूसरी तरफ से सवाल आ जाता है क्योंकि दूसरा इंटरव्यूअर पहले से तैयार बैठा होता है सवाल पूछने के लिए। Sets of questions are frequently created in advance and assigned to the panel member who may ask follow-up question. एक सेट ऑफ क्वेश्चन जो है वो अक्सर क्रिएट करके एडवांस में पहले ही जो है पैनल को दे दिया जाता है, ठीक है, और वो पहले वो क्वेश्चन पूछते हैं और उसके बाद फॉलो अप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आपके जवाब के बिना पे एक और क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं या बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि आपके आंसर देते हैं और उसी की बुनियाद पे आपसे और सवाल पूछे जाएं। इसको फॉलो अप क्वेश्चन कहते हैं। तो मोस्टली क्या होता है कि पहले से तैयार शुदा एक क्वेश्चन सवालनामा दे दिया जाता है और उनसे कह दिया जाता है कि आपने इनके सवाल पूछने और कैंडिडेट ने जवाब देना, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ऐसा ही हो। अ, मैं एक interview में था जिसमें एक कैंडिडेट मुझसे पहले गया और हमें पता चला कि सारा का सारा interview इंग्लिश में कंडक्ट हो रहा है। तो मुझसे पहले वाला कैंडिडेट जो एंटर हुआ उसने कहा कि भाई मैं तो इंग्लिश में interview नहीं दूंगा, तो वो चला गया ये बात कह के interview देने के लिए। जब वो interview दे के आया तो उसने मुझे बताया कि यार वो उर्दू में बात ही नहीं कर रहे, वो तो कहते हैं कि सिर्फ इंग्लिश में बोलना है, जो भी बात करनी है you have to speak in English. तो आफ्टर that जब मेरी बारी आई तो मुझसे पहला क्वेश्चन ही पूछा गया, how much do you think या consider English is important for us, कि इंग्लिश हमारे लिए कितने ज़रूरी है। तो मैंने अपने हिसाब से जो जवाब था वहाँ पे दिया कि हमारा कोर्स आउटलाइन इंग्लिश में होता है, बुक्स इंग्लिश में होती है, that is why English is important, otherwise वो जस्ट एक लैंग्वेज है कम्युनिकेट करने के लिए। तो पैनल जो है वो बाज़ औक़ात क्वेश्चन चेंज भी कर देता है। नेक्स्ट हमारे पास हो जाता है, नेक्स्ट जो हमारे पास है वो है online interview. इसमें इंटरनेट का इस्तेमाल किया जाता है interview कंडक्ट करने के लिए। इंटरव्यूअर एक और जगह बैठा होगा, जो कैंडिडेट होगा वो और जगह बैठा होगा, लेकिन इंटरनेट के ज़रिए, वेबसाइट के ज़रिए वो interview कंडक्ट कर रहे होंगे। Candidate and interviewer use web based technology to ask answer interview question. Candidate जो interview इंटरव्यूअर होगा वो वेब बेस्ड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगा, एक दूसरे सवाल जवाब पूछेंगे, ठीक है। A company such as HireVue and Spark Hire provide a web-based platform that allow real-time one-to-one interviewing or on-demand interview that allow candidate to log on and at, at any time and answer a predetermined set of interview question. Hilton worldwide use online interview. कुछ कंपनीज हैं जैसे कि हायरव्यू है और स्पार्क हायर है, ये वो प्लेटफॉर्म फराहम करते हैं जहाँ पे कंपनी जो हैं इनका इस्तेमाल करते हुए ऑनलाइन इंटरव्यूज़ देते हैं। अब ये जो हायर व्यू कंपनी है इसमें बाज़ औक़ात कंपनीज क्या करती हैं, इनको हायर करते हैं और पहले से एक सवालनामा इनको दे देते हैं कि आपने कैंडिडेट से ये ये सवाल पूछने हैं, और वो कंप्यूटराइज जनरेट कर देते हैं interview, जिसमें कंप्यूटर होता है कैंडिडेट से interview कंडक्ट कर रहा होता है, वही सवाल पूछ रहा होता है जो उसमें फीड किए जाते हैं और वो हमारे जवाब जो है वो रिकॉर्ड कर रहे होते हैं और उस बुनियाद पे वो डाटा एनालिसिस कर रहे होते हैं कि हमारे जवाब क्या हैं। तो बाज़ औक़ात ऐसे भी इंटरव्यूज़ कंडक्ट किए जाते हैं कि पहले से कंप्यूटर बेस्ड इंटरव्यूज़ आपके हो रहे हैं। बाज़ औक़ात क्या होता है कि नहीं, आपके सामने वन टू वन एक इंटरव्यूअर बैठा होगा जो ऑनलाइन आपसे interview कंडक्ट कर रहा होगा। और बाज़ औक़ात क्या कहते हैं कि ऑन डिमांड इंटरव्यूज़ किए जाते हैं कि कैंडिडेट कहता है कि आप मुझसे interview ले लें, ठीक है, और बाद में अगर कोई जॉब ओपन आ जाए तो आप मुझसे मुझे हायर कर लीजिएगा या मुझसे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। तो ये कंपनी जो हायर व्यू या स्पार्क हायर है, ये इनके पास हर टाइम ओपन होता है कि आप ऑन डिमांड interview कंडक्ट करवा सकते हैं, वो आपका interview लेंगे और डिफरेंट कंट्री कंपनीज को बता देंगे कि हमने फलां बंदे का interview लिया है और इस तरह का interview था, अगर आपको चाहिए तो आप वो हायर कर सकते हैं। इसी तरह एग्जाम्पल दिया है हिल्टन कंपनी जो मेडिसिन की एक कंपनी है, वो पूरी दुनिया में ऑनलाइन इंटरव्यूज़ कंडक्ट करती हैं, ठीक है, क्योंकि डिफरेंट कंट्री होती है, मुख्तलिफ मुल्कों में ये मेडिसिन सप्लाई करते हैं तो हर जगह इनको एम्प्लॉय चाहिए होते हैं, तो मोस्टली ये वर्ल्ड वाइड जो है ऑनलाइन जो है ये इंटरव्यूज़ कंडक्ट करते हैं। तो ये हमारे पास एक फॉर्मेट है ऑनलाइन इंटरव्यूज़ का। नेक्स्ट हमारे पास है structured interview. स्ट्रक्चर कहते हैं ढांचा, एक फॉर्मेट के तहत जिसमें सब चीज़ें पहले से डिसाइड की होती हैं और कोई चीज़ चेंज करने की इजाज़त नहीं होती। A specific set of question is asked of each candidate. एक पूरा सेट ऑफ क्वेश्चंस होता है वो दे दिया जाता है और वो पूरे के पूरे क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, कोई तब्दीली करने की इजाज़त नहीं होती। वो जो क्वेश्चन दिए गए हैं वो पूछने हैं, उनके आंसर रिकॉर्ड करने और बात खत्म। तो एक पूरा ढांचा पहले से प्रिपेयर किया जाता है और उस हिसाब से interview ले लिया जाता है। ये structured interview होता है। ये भी एक तरीका कार है हमारे पास interview कंडक्ट करने का। इसके ऑपोजिट हमारे पास आ जाता है अनस्ट्रक्चर्ड interview, जिसका कोई ढांचा नहीं बना हुआ होता। Unstructured interviews are more, more likely a free-flowing conversation between the applicant and interviewer. ये इसमें बेसिकली फ्री फ्लोइंग कन्वर्सेशन चल रही है, गुफ्तगू चल रही है, कोई पहले से तैयार नहीं था कि ये पूछना है ये पूछना है, नहीं। Interview जो होता है एट the spot पूछना शुरू कर देता है कि आप कैसे हैं, tell me about yourself, फलां फलां सवाल पूछता है और ये एक, एक किस्म की कन्वर्सेशन चल रही होती है। Question are open ended and intended intended to the let the applicant set the course of interview. Open ended question होते हैं कि किस जिस तरह से आंसर देना चाहे कैंडिडेट जो है वो आंसर दे सकता है। क्लोज एंडेड क्वेश्चन में ऑप्शन होती है येस या नो या चॉइस में से आपने चुनना पड़ता है, आपको ऑप्शन चुननी पड़ती है। लेकिन ओपन एंडेड क्वेश्चन में आप अपने मुताबिक जो भी आंसर देना चाहें वो दे सकते हैं और एप्लीकेंट जो है वो अपने हिसाब से interview को लेके चल रहा होता है। एग्जाम्पल्स इंक्लूड, मिसाल दी गई है, टेल मी अबाउट योरसेल्फ, अपने बारे में बताएं, और what type of working environment do you prefer. Candidate से पूछा जा सकता है टेल मी अबाउट योरसेल्फ, आप अपने बारे में कुछ मुझे बताएं, या what type of working environment do you prefer, किस तरह के माहौल में काम करना पसंद करते हैं। देखिए अभी कितनी कैजुअल गुफ्तगू चल रही है, इतना ईजी interview चल रहा है, तो इसी को अनस्ट्रक्चर्ड interview कहा जाता है। Unstructured interview may give a greater insight awareness into the candidate personality. अब जो अनस्ट्रक्चर्ड interview होते हैं ये आपको ज़्यादा अवेयरनेस देते हैं कैंडिडेट की पर्सनैलिटी का, शख्सियत का।
अनफॉर्चुनेटली Pakistan जैसी कंट्री में अनस्ट्रक्चर्ड interview जो है वो कंडक्ट नहीं किए जाते। यहाँ पे structure interview, panel interview conduct किए जाते हैं। वन टू वन भी बहुत कम interview कंडक्ट किए जाते हैं। पैनल और structured interview ही हमारे यहाँ ज़्यादातर कंडक्ट किए जाते हैं। आजकल ऑनलाइन भी हो रहे हैं, ठीक है, लेकिन अनस्ट्रक्चर और वन टू वन interview यहाँ पे बहुत कम किए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है बिहेवियरल interview. आपसे कुछ प्रॉब्लम बताई जाती हैं और कहा जाता है कि इनका सोल्यूशन बताएं कि आप अगर होते तो इसको किस तरह से सॉल्व करते, इस सिचुएशन में आप कैसे रिएक्ट करते। तो आपकी बिहेवियर की बुनियाद पे interview कंडक्ट करना। Candidates are asked to describe how they actually handled a given situation. Candidate से पूछा जाता है कि आप बयान करें अगर इस सिचुएशन में आप फंसे हुए होते तो आप कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करते। The question are open ended and may include complex problem और सिचुएशन। इसमें भी ओपन एंडेड क्वेश्चन होते हैं कि आप अपनी मर्जी से जवाब दे सकते हैं, लेकिन इसमें कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम और सिचुएशन दी जाती है। बाज़ औक़ात वहीं पे आपको सिचुएशन दे दी जाएगी या प्रॉब्लम दे दी जाएगी और कहा जाएगा कि आप इसको सॉल्व करके दिखाएंगे, आपने अगर सॉल्व करना होता तो आप इसको कैसे सॉल्व करते। तो ये बिहेवियर interview है जिसमें एक्शन पे ज़्यादा निर्भर किया जाता है कैंडिडेट के, ना कि उनकी बातों पे, ठीक है। तो ये भी हमारे पास एक फॉर्मेट है interview का। लास्ट जो हमारे पास फॉर्मेट है वो stress interview. इसमें ऐसा माहौल क्रिएट किया जाता है कि जिस पे आपको स्ट्रेस दिया जाए, सिचुएशन को बड़ा ही मुश्किल बना दिया जाए और चेक किया जाए कि आप उस सिचुएशन को कैसे हैंडल करते हैं। ये मोस्टली उन जॉब्स के लिए होता है जहाँ पे स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है, लॉ इन्फोर्समेंट वगैरह या कस्टमर से डेली आपकी बातचीत चल रही है, कैसे आप हैंडल करेंगे। आप कभी नादरा के ऑफिस में जाएँ, जो विंडो की लाइन में लोग खड़े होते हैं, सुबह से शाम तक लाइनें लगी हुई होती हैं, अब वहाँ पर जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो अक्सर गुस्सा कर जाते हैं, ठीक है। लेकिन अब यही बात है कि ऐसे माहौल में जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा काम हो, स्ट्रेस हो, हमने अपने गुस्से को काबू करना है, तो उसके लिए कौन सा कैंडिडेट ठीक होगा, तो उसके लिए stress interviews कंडक्ट किए जाते हैं। Stress interviews are stage event in which interviewer deliberately creates an uncomfortable atmosphere to see how the candidate will react under pressure. Stress interview एक ऐसा इवेंट क्रिएट करता है, स्टेज करता है, माहौल बनाता है जिसमें interview जो है, इंटरव्यूअर जो है वो जानबूझ के क्रिएट करता है अनकंफर्टेबल एटमॉस्फेयर, कि ऐसा माहौल बनाए जिसमें इंटरव्यूअर कंफर्टेबल ना हो सके, आरामदा ना हो सके, रिलैक्स ना हो सके, और देखना चाहता है कि कैंडिडेट कैसे रिएक्ट करता है अंडर प्रेशर, ठीक है। It may involve asking rapid fire question, challenging the applicant answer और इवन इंसल्टिंग the applicant. अब इस interview के दौरान रैपिड फायर क्वेश्चन, बार बार क्वेश्चन पूछे जा रहे होते हैं, एक आंसर कंप्लीट नहीं होता, दूसरा क्वेश्चन आ जाता है। एम्प्लॉय के जो इंटरव्यूअर होता है वो एप्लीकेंट के आंसर्स को चैलेंज करता है, बार बार पूछता है कि आपको लगता है कि आप ऐसे कह रहे हैं कि ठीक है, नहीं ऐसा नहीं होता, और बाज़ औक़ात एप्लीकेंट को जानबूझ के इंसल्ट किया जा रहा होता है देखने के लिए वो कैसे रिएक्ट करता है। This may be helpful for position that encounter stressful situation on a regular basis such as law enforcement और कस्टमर सर्विस। अब जो जिस तरह का जो interview है ये हेल्पफुल होता है उन पोजीशन के लिए जो कि लोग इनकाउंटर करते हैं स्ट्रेसफुल सिचुएशन, यानी कि जॉब बड़ी स्ट्रेसफुल है, जहाँ पे माहौल बड़ा सख्त है, रेगुलर बेसिस पे आपको बहुत ज़्यादा ही टेंशन दी जा रही है, जैसे कि लॉ इन्फोर्समेंट, कानून को लागू करने वाले पुलिस वालों को हमेशा स्ट्रेस की सिचुएशन होती है, लेकिन हमारे यहाँ उनकी भर्ती का क्राइटेरिया हमें भी पता कैसा है और आपको भी पता कैसा है, ठीक है। और वो लॉ इन्फोर्समेंट करने वाले सिचुएशन में पैनिक कर जाते हैं अक्सर, ठीक है। लेकिन इस तरह के लोगों के लिए स्ट्रेसफुल interview के आपने रिएक्ट गलत नहीं करना, ठीक तरीके से रिएक्ट करना है। इसी तरह कस्टमर सर्विस, जहाँ पे कस्टमर की ढेर हो आपके साथ, इंश्योरेंस बेचने वाले, मेडिसिन बेचने वाले, इस तरह के लोग जो होते हैं इनको कस्टमर के साथ बड़ा ही प्यार से बात करना होता है। तो इनके लिए stress interview कंडक्ट किए जाते हैं कि कहीं ये प्रेशर वाली सिचुएशन में इमोशनल तो नहीं हो जाते, अपना कंट्रोल खो तो नहीं देते, तो इनके लिए stress interview जो है वो कंडक्ट किए जाते हैं। तो ये हमारे पास फॉर्मेट थे इंटरव्यूज़ के। यहीं पे हमारा आज का लेक्चर है वो एंड होता है। स्लाइड्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन हो आप comment में हमसे पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।